स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी जितना देखने में शानदार है, उतनी ही दिलचस्प इसके तथ्य हैं। दो देशों के बीच दोस्ती ऐसी जो दुनिया में दोस्ती की मिसाल है। वो कहते हैं ना, दोस्ती ख्वाब है और ख्वाब की ताबीर भी है, रिश्ताए इश्क भी है और याद की जंजीर भी है। अगर आप भी स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी को जानने में दिलचस्पी रखते हैं तो मैं आपको बताती हूँ कि न्यूयॉर्क के लिबर्टी आइलैंड पर खड़ी स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी का लोकार्पण 28 अक्टूबर 1886 को प्रेसिडेंट ग्रोवर क्लीवलैंड ने किया था। यह अमेरिका और France की दोस्ती का प्रतीक है। स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी ना सिर्फ अमेरिका बल्कि दुनिया का सबसे मशहूर स्टैचू है, जिसे अमेरिकी स्वतंत्रता का स्थायी प्रतीक के रूप में देखा जाता है। इसे 4 जुलाई 1776 को अमेरिका की स्वतंत्रता की स्मृति में फ्रांसीसियों द्वारा एक उपहार दिया गया था। आपको बता दें, स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी का निर्माण France और अमेरिका दोनों ने मिलकर किया था। जहां स्टैचू की नींव का निर्माण अमेरिका द्वारा किया गया, तो वहीं इसके अन्य हिस्सों का निर्माण France के लोगों द्वारा किया गया था। चलिए आपको स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी के अन्य रोचक तथ्यों के बारे में बताते हैं। यह स्टैचू जुलाई 1884 में France में बनी थी। France से अमेरिका लाने के लिए इसके 350 टुकड़े किए गए और 214 बॉक्सों में पैक किया गया था। स्टैचू को पेरिस से न्यूयॉर्क पहुंचने में 4 महीने का समय लगा था। स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी का एक रोचक तथ्य ये भी है कि इसका पूरा नाम लिबर्टी एनलाइटनिंग the world है। प्रतिमा का नाम रोमन देवी लिबर्टस के नाम पर रखा गया है, जो रोमन पौराणिक कथाओं में स्वतंत्रता का प्रतीक है। यह प्रतिमा भले ही जलती हुई मिसाल के लिए जानी जाती है, लेकिन अब जो इसमें मिसाल रखी गई है वह एक कॉपी है। 1984 में मौसम की वजह से होने वाले नुकसानों के कारण मिसाल को बदलना पड़ा था। कॉपी रखी गई टॉर्च में नए तरीके के मिसाल को डिजाइन किया गया है। ओरिजिनल मिसाल को पर्यटकों के देखने के लिए लिबर्टी संग्रहालय में डिस्प्ले के रूप में रखा गया है। वैसे स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी के पैर सही ढंग से देख पाना मुश्किल है, लेकिन आपको बता दें स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी के जूते का आकार 879 है। यह एक अमेरिका महिला के औसत जूतों के आकार से करीबन 98% बड़ा है। चूंकि स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी की बाहरी परत शुद्ध तांबे से बनी है, इसीलिए स्मारक का मूल रंग तांबे के भूरे रंग का था। हालांकि समय के साथ और मौसम बदलते रहने की वजह से बाहरी परत ने कॉपर कार्बोनेट बनना शुरू कर दिया, जिसे पटीना कहा जाता है। यह बदलाव स्मारक की स्थापना के 30 साल बाद देखा जाने लगा, जिसने अंत स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी को हरा कर दिया। जो लोग स्टैचू के सिर तक जाना चाहते हैं तो उनके लिए आपको 354 सीढ़ियां पैदल चलनी पड़ेंगी। स्मारक के कर्मचारियों का लोगों को यह सुझाव होता है कि अगर आप इतनी सीढ़ियां चढ़ना चाहते हैं तो आपका स्वास्थ्य एकदम फिट होना चाहिए।
सीढ़ियां चढ़ने में औसतन 15 से 20 मिनट का समय लगता है। मूर्ति के मुकुट पर 7 किरणें हैं जो दुनिया के 7 महाद्वीपों और महासागरों का प्रतीक है। 1986 में मरम्मत के दौरान नई मिसाल को 24 कैरेट सोने की पतली चादर से घेरा गया। मूर्ति के बाएं हाथ में नोटबुक या टैबलेट है जिस पर जुलाई IVMGCCLXXVI लिखा है, जो जुलाई, जिसका मतलब 4 जुलाई 1776 यानी अमेरिका की आज़ादी की तारीख है। National Park Service Statue of Liberty को देखने के लिए एक दिन में अधिकतम 240 मेहमानों को ही अनुमति देती है। इसके अलावा पूरे दिन में क्राउन तक जाने के लिए यह सीमा तय की गई है। हालांकि पर्यटकों को 10 लोगों के ग्रुप में विभाजित किया जाता है और क्राउन में रुकने के लिए समय सीमा दी जाती है। प्रत्येक समूह के साथ एक राष्ट्रीय उद्यान सेवा रेंजर होता है जो समूह की सुरक्षा सुनिश्चित करता है और साथ ही स्मारक की सुरक्षा की भी देखरेख करता है। 1984 में यूनेस्को ने इसे ग्लोबल हेरिटेज साइट बनाया था।